हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर। आज हम बात करेंगे एक बड़ी विवादित फिल्म के बारे में, dune 2। जी हाँ, डेनिस विलेनुव की इस साइंस फिक्शन की कहानी ने फिल्म जगत को उलझा दिया है। फिल्म की कहानी 2021 की फिल्म dune के कुछ ही पलों बाद शुरू होती है। यहाँ हम पाउल एट्रेडीज के साथ हैं, जिन्हें टिमोथी शलामेट ने जिंदगी दी है। पॉल एट्रेडेज एक विदेशी बनकर अपने नए ग्रह प्लेनेट अर्राकिस पर मसीह के रूप में उभा है। लेकिन क्या यह मसीह बनने की कहानी कुछ लोगों को अच्छी नहीं लगी? कहानी में धार्मिक भक्ति के महत्वपूर्ण बिंदु पर जाने के कारण कुछ लोगों को यह अच्छा नहीं लगा। कुछ देखने वालों का कहना है कि यह कथा धार्मिक अनुयायिता को अधिकतम दिखाती है और धार्मिक धरोहर के मूल और प्रभाव की खोज करती है। फिल्म की कहानी ने तो लोगों को बांध लिया है और इसने अपनी बॉक्स ऑफिस रन की शुरुआत में धमाल मचा दिया, लेकिन कुछ लोगों ने फिल्म के खिलाफ शिकायत की है। यह कंट्रोवर्सी उन लोगों की तरफ से है जो कह रहे हैं कि फिल्म अपनी विरोधाभासी प्रकृति को अंधा हो रही है। dune की कहानी में टिमोथी शलामेट के पाउल एट्रिडीज के रूप में एक प्रमुख उपनिवेशक का प्रतीत होता है। कहानी में पाउल फ्रेमेन के लिए धार्मिक मसीह की भूमिका निभाते हुए दिखाया जाता है। यह वो डेजर्टवासी नोमैड्स हैं जो गहने परहेज के साथ जीवन बिताते हैं। फिल्म में इस उपनिवेशनकरण के चित्रण से कुछ लोग असहमति जताते हैं और कहते हैं कि पश्चिमी फिल्म इस प्रकार के विषय पर बोलते समय अंधा हो रही है। कई लोगों का मानना है कि पश्चिम ने विश्वास की धारा बांधने और अन्य देशों को शोषण करने के लिए दशकों से प्रोपेगेंडा फैलाया है, खासकर मध्य पूर्व में। एक यूजर ने संक्षेप में कहा, दशकों से पश्चिम ने इस्लाम पर हमला किया, प्रोपेगेंडा फैलाया और अब वे इस पर प्रेरित फिल्म से पैसे कमा रहे हैं। दूसरी ओर कुछ लोग मानते हैं कि फ्रैंक हर्बर्ट की मूल 1965 की dune उपनिवेश की तुलना में डेनिस विलेनुव की फिल्म ने मूल स्रोत सामग्री की विविधता को कम कर दिया है। हर्बर्ट के महत्वपूर्ण विज्ञान फिक्शन क्लासिक में फ्रेमेन का संबंध और भी अधिक वास्तविक विश्व में मौजूद अरबिक से प्रेरित होने का संकेत था, जो उस खास भाषा में बोलते थे जो मध्य पूर्व के वार्तालापों का प्रतिरूप था। इसे फिल्म संवेदना से बड़ी हद तक हटा दिया गया है, साथ ही मूल पुस्तक में देखे गए फ्रेमेन की शक्ति का भी। विलेनुव की dune विश्व की इस व्याख्या के विरोधियों के अनुसार इसने dune 2 को एक सफ़ेद बचाव वाला बना दिया है, इन अरबी और फारसी से प्रेरित कोनों को हटाकर।
प्राकृतिक रूप से प्रसियन प्रेरित फ्रेमेन में क्रांति के भावना की जगह चालामेट के पश्चिमी नायक के आगमन और उनकी उच्चता को कुछ लोग पश्चिमी समाज के एक और उदाहरण के रूप में देख रहे हैं, जो एक विदेशी भूमि की मदद और बचाव के तौर पर आता है। द्वितीय मुद्दा जो dune 2 में उत्तेजना उत्पन्न कर रहा है, उसका कारण फिल्म के निर्माता डेनिस विलेनुव से जुड़ा है। विलेनुव प्रमुख रूप से फ्रेंच बोलने वाले कनाडा के क्वेबेक प्रांत से हैं, जिसके कुछ लोग dune 2 को कनाडा में रहने वाले क्वेबेकवासियों की संघर्ष की एक कोशिश के रूप में देख रहे हैं। कुछ निराश दर्शक फिल्म को क्वेबेकवासियों की राष्ट्रवादी प्रेजेंटेशन मानते हैं। उन्हें यह फिल्म एक महत्वपूर्ण चेतावनी के रूप में दिखती है, जो एक बड़े शासकीय शक्ति के खिलाफ अलग हो जाने और विरोध करने का एक अनुमानित मेटाफोर है, जो कई दशकों से क्वेबेक में एक गर्म सवाल है। जबकि यह दर्शक के लिए निर्णय के लिए है, लेकिन विलेनुव ने बताया कि उनके फ्रेंच कनाडियन बचपन ने फिल्म को प्रेरित किया। एक बातचीत में कल्ट एमटीएल के साथ वह कैसे बताते हैं कि उनका जन्म क्वेबेक के साइलेंट क्रांति के दौरान हुआ था, जब क्वेबेक बस अभिवादन किया था और राज्य और चर्च को अलग करने की कोशिश की जा रही थी। मैं 1967 में पैदा हुआ था, जब क्वेबेक बस अभिवादन किया था और प्रांत के बुद्धिजीवियों ने चर्च और राज्य को अलग करने के लिए काम किया था। पहले तो चर्च का राजनीति पर बहुत अस्वस्थ था। कलाकारों और युवा राजनीतिज्ञों ने रेफ्यूज ग्लोबल के साथ चर्च से तोड़ाव किया और धर्मनिरपेक्ष राज्य बनाने का निर्णय लिया। यह चर्चा कैसे dune 2 की रूपरेखा को विलेनुव के क्वेबेकवासियों की संघर्ष के रूप में देखने के लिए है, यह दर्शाता है कि फिल्म कैसे क्वेबेक के ऐतिहासिक और सामाजिक परिवर्तन को दर्शाता है। वह जारी रखते हुए डेनिस विलेनुव ने कहा, बिना शक किए कि ये बातें उनके dune और dune 2 पर काम करने पर प्रभाव डाली। फ्रैंक हर्बर्ट के प्रतिष्ठित विज्ञान फिक्शन दुनिया पर उनके दृष्टिकोण को आकार देने में। यह विचार मुझे इस दुनिया के लोगों के अनुकूलन और मेरे उनके प्रति दृष्टिकोण में मदद की, यानी मैं चाहता था कि वे एक समानता नहीं हों, कि उनके विशेष मान्यताओं के भिन्न सेट हों, भिन्न सोच की प्रक्रिया हो, और हमारे पास एक युवा आंदोलन है जो प्रस्तावित धर्मों को प्रश्न करता है जो एक बड़ी संस्कृति द्वारा अभी भी ग्रहण किए जा रहे हैं। तो हालांकि उसकी देशभक्ति और विश्व की राजनीति का कुछ प्रभाव dune part two पर रहा हो, इसे प्रोपेगेंडा कहना अधिकांश लोगों के लिए थोड़ा अतिरेक होगा। क्या आपको लगता है कि dune 2 प्रोपेगेंडा है या फिर यह कुछ और है? हमें अपने विचार को लेकर जानने के लिए कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। हम जल्द ही अगले भाग में मिलेंगे। धन्यवाद।